हेलो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं thumbnail kaise banaye. दोस्तों यूट्यूब में एक चीज होता है सीटीआर। दोस्तों यूट्यूब जो है आपका सीटीआर चेक करता है, यानी दोस्तों क्लिक थॉट रेट। अगर दोस्तों आप लोगों का थंबनेल बेस्ट होता है तो दोस्तों आपका सीटीआर हाई होता है, जिससे दोस्तों यूट्यूब आपके क्लिक रेशियो को देख करके आपका जो वीडियो है उस पर इंप्रेशन देता है और दोस्तों आपका जो वीडियो है उसको टॉप वन में रैंक कराता है। अगर दोस्तों आप लोगों का थंबनेल बेस्ट रहा तब दोस्तों आपका सीटीआर वर्क करता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जाने हैं कि बेस्ट थंबनेल कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों मेरे वीडियो पे इन तक बने रहिएगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और मेरे वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है एमडी इमरान खान और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Respect Villager zero seven. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जो अपना थंबनेल है वो पिक्सल लैब ऐप के मदद से बनाएंगे। तो दोस्तों हम लोग अपना पिक्सल लैब ऐप को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों मैं अपने पिक्सल लैब ऐप को यहां से ओपन कर लिया। अब आप लोगों को यहां पे देखने को मिलेगा ऊपर में एक डिलीट का आइकन, आप लोगों को इसके ऊपर में क्लिक करना है और आप लोगों को यहां से ओके के ऊपर में क्लिक कर देना है। अब आप लोगों को यहां पे देखने को मिलेगा ऊपर में थ्री डॉट, आप लोगों को सिंपली थ्री डॉट के ऊपर में क्लिक कर लेना है और आप लोगों को यहाँ से इमेज साइज के ऊपर में क्लिक कर देना है। अब आप लोगों को यहाँ से कस्टम करना है और आप लोगों को देखने को मिलेगा youtube thumbnail. आप लोगों को सिंपली youtube thumbnail के ऊपर में क्लिक करना है और आप लोगों का जो वाइड है वो बारह सौ अस्सी और जो हाइट है वो सात सौ बीस हो जाएगा। यानी दोस्तों आप लोगों का जो एक्सपेक्ट रेशियो जो होगा वो होगा सिक्सटीन रेशियो नाइन। अब आप लोगों को यहाँ से ओके के ऊपर में क्लिक कर देना है। सो दोस्तों अब आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा नीचे में एक कॉपी का आइकन, सिंपली आप लोगों को इस आइकन के ऊपर में क्लिक कर लेना है। अब आप लोगों को यहाँ से कलर के ऊपर में क्लिक करना है। अब दोस्तों आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पे कलर और ग्रेडियंट। अगर दोस्तों आप लोग चाहें तो यहाँ पे सिंगल कलर भी अपने बैकग्राउंड थंबनेल का दे सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग को यहाँ से अपना थंबनेल बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों आप लोग जो भी कलर चाहे यहाँ पर आप लोग दे सकते हैं। ठीक, आप लोगों को दोस्तों यहाँ पे नीचे में देखने को मिलेगा ग्रेडियंट। आप लोग दोस्तों चाहे तो यहाँ पे जो है ग्रेडियंट कलर यानी दोस्तों आप लोग दो तीन चार कलर भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं कोई एक सिंगल कलर को सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैं यहाँ से जो है ब्लैक कलर को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब आप लोगों को यहाँ से जो है डन के ऊपर में क्लिक कर लेना है। अगर दोस्तों आप लोग चाहते हैं इससे भी बेटर बैकग्राउंड थंबनेल को देना तो दोस्तों आप लोगों को सीधे अपने क्रोम ब्राउजर में जाना है और आप लोगों को वहां पे जाकर के सर्च करना है फ्री बैकग्राउंड थंबनेल। तो दोस्तों आप लोग को वहां पे बहुत सारा बैकग्राउंड थंबनेल देखने को मिल जाएगा। आप लोगों को वहां से उसको डाउनलोड कर लेना है और दोस्तों आप लोग जो है अपने बैकग्राउंड थंबनेल में यहाँ पर दे सकते हैं। अब दोस्तों आप लोगों को सिंपली यहाँ पे बीच वाला आइकन के ऊपर में क्लिक कर लेना है और दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा इंपोर्ट। आप लोगों को सिंपली इंपोर्ट के ऊपर में क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ से अपना पीएनजी को डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों मैं यहाँ से एक पीएनजी डाउनलोड करके रखा हूँ पहले से। अब दोस्तों मैं यहाँ से इसको ओके के ऊपर में क्लिक कर दूंगा। अगर दोस्तों आप लोगों को अपने किसी भी पीएनजी के साइज को बढ़ाना हो तो आप लोगों को सिंपली नीचे में आना है, यहाँ पर देखने को मिलेगा एक रिलेटिव साइज का आइकन। आप लोगों को सिंपली इसके ऊपर में क्लिक कर लेना है और दोस्तों आप लोगों को इसको यहाँ से बढ़ा लेना है। ठीक, तो मैं अपने जो पीएनजी साइज है उसको मैं यहाँ से बढ़ा लिया। ठीक, अब मैं इसको ओके कर देता हूँ। ठीक, अब दोस्तों हम लोग जो इसको यहाँ से पकड़ेंगे कॉर्नर से और इसको हम लोग यहाँ से रोटेट कर देंगे, ठीक। तो दोस्तों हम लोगों का जो पीएनजी साइज है यहाँ पर सेट हो चुका है। आप लोग दोस्तों अपने मुताबिक अपने पीएनजी साइज को कहीं भी सेट कर सकते हैं, ठीक। अब दोस्तों आप लोगों को सिंपली आना है ए वाला आइकन के ऊपर में क्लिक कर देना है और दोस्तों आप लोगों को यहाँ से जो है अपने टेक्स्ट को टाइप कर लेना है। जैसे कि दोस्तों मैं अपने थंबनेल के लिए टेक्स्ट दूंगा एक, यहाँ पर दोस्तों टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है और आप लोगों को यहाँ से पेंसिल वाले आइकन के ऊपर में क्लिक कर लेना है और आप लोगों को यहाँ पर अपना टेक्स्ट को टाइप कर लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ से अपने थंबनेल का जो टेक्स्ट है वो दूंगा थंबनेल। मैं यहाँ से दे दिया थंबनेल। अब मैं इसको यहाँ से ओके के ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा। अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे नीचे आना है और आप लोगों को यहाँ से देखने को मिलेगा साइज। आप लोगों को दोस्तों सिंपली साइज के ऊपर में क्लिक करना है और आप लोगों का जो टेक्स्ट है उसका साइज आप लोग यहाँ से बढ़ा सकते हैं, ठीक। अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ से इसको डन कर देना है। अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ से नीचे आना है और आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पे फंड का एक आइकन। सिंपली आप लोगों को फंड के ऊपर में क्लिक कर लेना है और दोस्तों आप लोग अपना फंड को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। कोई भी एक फंड को आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ से इसको ओके कर देना है। अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ से जो अपने पीएनजी को सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों आप लोगों को सिंपली अपने बीच वाले आइकन के ऊपर में क्लिक कर लेना है और आप लोगों को यहाँ से इंपोर्ट के ऊपर में क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों डायरेक्टली आप लोग अपने गैलरी में चले जाएंगे, चाहे वो आप लोगों का कोई एक इमेज हो या फिर आप लोगों का कोई ऐप का पीएनजी हो। दोस्तों आप लोग अपना कोई भी पीएनजी को सेट कर सकते हैं। आप लोगों को दोस्तों अपने कोई भी एक पीएनजी को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ से अपने एक पीएनजी को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक। दोस्तों मैं यहाँ से अपने एक पीएनजी को यहाँ से सेलेक्ट कर लिया। अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ से जो है इसको थोड़ा सा क्रॉप कर लेना है और आप लोगों को इसको डन कर देना है। देखिए दोस्तों जो मेरा पीएनजी यहाँ पर आ चुका है, ठीक। अब दोस्तों आप लोगों को जो है अपना टेक्स्ट का कलर को यहाँ पर दे देना है। सिंपली दोस्तों आप लोगों को यहाँ से एक आइकन के ऊपर में क्लिक कर लेना है और आप लोगों को यहाँ पे नीचे में देखने को मिलेगा स्क्रॉल करने पे कलर का एक आइकन। सिंपली दोस्तों आप लोगों को यहाँ से कलर को अपने सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से अपना ब्लू कलर को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों आप लोगों को अपने टेक्स्ट को अपने मुताबिक सेट कर लेना है। तो दोस्तों मैं अपने टेक्स्ट को उठा करके यहाँ पर सेट कर दिया, ठीक। अब आप लोगों को दोस्तों अपने टेक्स्ट को यहाँ पर जूम कर लेना है। आप लोग दोस्तों चाहे जितना भी जूमिंग रख सकते हैं, ठीक। अब आप लोगों को यहाँ से इसको डन के ऊपर में क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप लोगों को जो अपना पीएनजी इमेज है उसको यहाँ पर सेट कर देना है, ठीक। अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ से देखने को मिलेगा ऊपर में एक कॉपी लॉक का आइकन। आप लोगों को सिंपली दोस्तों इसके ऊपर में क्लिक कर लेना है और आप लोगों को दोस्तों अपना जो इमेज और पीएनजी है या टेक्स्ट है दोस्तों आप लोगों को इन सबको जो है यहाँ से लॉक कर लेना है, ताकि दोस्तों आप लोगों का जो इमेज और पीएनजी टेक्स्ट है वो यहाँ से हिले ना, ठीक। अब दोस्तों आप लोगों को सिंपली बीच के आइकन के ऊपर में क्लिक करना है और आप लोगों को दोस्तों यहाँ पे देखने को मिल जाएगा इंपोर्ट का एक आइकन। सिंपली आप लोगों को इसके ऊपर में क्लिक कर लेना है और दोस्तों आप लोगों को यहाँ से कोई अपना एक लोगो या फिर आप लोगों को ऐप पीएनजी को दोस्तों सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ से जो है मैं अपना जो है कोई एक ऐप पीएनजी को सेलेक्ट कर लेता हूँ, जो कि दोस्तों मैं पहले से बना करके रखा हूँ।
अगर दोस्तों आप लोग चाहते हैं अपने पीएनजी या फिर अपने टेक्स्ट का साइज को कम या ज़्यादा करना, तो आप लोगों को दोस्तों सिंपली इसके ऊपर में क्लिक कर लेना है और आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा एक रिलेटिव साइज का आइकन, इसके ऊपर में क्लिक करना है दोस्तों। अब आप लोगों को यहाँ से अपने टेक्स्ट का साइज कम या ज़्यादा आप लोगों को कर लेना है। अब आप लोगों को यहाँ से डन के ऊपर में क्लिक कर लेना है, ठीक। अब दोस्तों आप लोगों को सिंपली ऊपर में देखने को मिलेगा एक सेव का आइकन, आप लोगों को इसके ऊपर में क्लिक कर लेना है और आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाता है save as image, save as project. आप लोगों को यहाँ से सेव एज इमेज के ऊपर में क्लिक करना है और आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा कस्टम का एक आइकन, सिंपली आप लोगों को कस्टम के ऊपर में क्लिक करना है और आप लोगों को यहाँ से जो है अल्ट्रा के ऊपर में क्लिक कर लेना है और अब आप लोगों को यहाँ से सेव टू गैलरी के ऊपर में क्लिक कर लेना है। दोस्तों जो आप लोगों का थंबनेल है डायरेक्टली वो आप लोगों के गैलरी में सेव हो जाएगा। अब मैं बात कर लेता हूँ कि पीएनजी इमेज को बनाते कैसे हैं। दोस्तों मैं इस पे पहले से एक वीडियो बना करके रखा हूँ, उसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से जा करके देख सकते हैं कि पीएनजी इमेज को बनाते कैसे हैं। सो दोस्तों जो हम लोग का थंबनेल था वो कुछ इस तरह से बनाया जाता है। आज के वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।